तो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, एक शार्प गिरावट के बाद में ttml के शेयर में आज फिर से upper circuit देखने को मिला, जब ये न्यूज़ आई कि कंपनी जो एजीआर का इंटरेस्ट का ड्यूज़ है उसको इक्विटी में कन्वर्ट नहीं करेगी। फ्रेंड्स, इस न्यूज़ के आने के बाद से ही रिटेल इन्वेस्टर्स में इस स्टॉक को खरीदने की होड़ मच गई है। काफ़ी सारे कमेंट सेक्शन से लेके और सोशल मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे मैंने जो है काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के जो है कमेंट्स पढ़े हैं कि वो ख़रीदना चाह रहे हैं, ख़रीद नहीं पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, क्या इस न्यूज़ के बाद में ये स्टॉक अब एक नया हाई बना सकता है? इस स्टॉक का फ्यूचर क्या हो सकता है फ्रेंड्स, डिटेल में फंडामेंटली, और इस न्यूज़ का कितना इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ेगा, आगे कितना ये स्टॉक ऊपर जा सकता है, अब क्या स्ट्रैटेजी एग्जिस्टिंग या न्यू इन्वेस्टर किस स्टॉक में होनी चाहिए, डिटेल में हमने इस बारे में इस वीडियो में बात करी है। फ्रेंड्स, चालीस रुपये से लेकर दो सौ इक्यानवे रुपये तक की नॉन स्टॉप जर्नी ttml में देखने को मिली। अभी दस बारह ट्रेडिंग सेशन पहले ये अनाउंसमेंट हुआ था कि कंपनी जो है एजीआर का जो इंटरेस्ट है उसको इक्विटी में कन्वर्ट करेगी, सरकार को शेयर इशू करेगी और वो लगभग चालीस बयालीस रुपये के भाव पे होंगे। वहाँ से स्टॉक में एका एक गिरावट देखने को मिली और इस तरह की गिरावट के स्टॉक डाउन सर्किट तो लगा ही रहा है, सर्किट पे करोड़ों शेयर्स जो है वॉल्यूम बेचने के लिए खड़े हुए हैं। कल न्यूज़ आई कि कंपनी ने वो डिसीजन विड्रॉ कर लिया है, वो गवर्नमेंट को स्टॉक इशू नहीं करेगी। आज upper circuit स्टॉक में लग गया, आज upper circuit पे खरीदने की होड़ लगी हुई थी। कल तक जो बेचने के लिए परेशान हो रहे थे, आज वो खरीदने के लिए परेशान है। तो क्या फ्रेंड्स, अब इस वॉलेटिलिटी के बीच में क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, स्टॉक का मूवमेंट कैसे रह सकता है? फ्रेंड्स, जो डिसीजन है कंपनी का कि एजीआर के इंटरेस्ट को वो इक्विटी में कन्वर्ट नहीं करेंगे, जो प्रीवियस डिसीजन था उसको विड्रॉ कर लिया है, अनडाउटेडली ये सेंटीमेंटली स्टॉक के लिए पॉजिटिव है, क्योंकि जो वहाँ पर अलॉटमेंट था वो चालीस बयालीस रुपए के आसपास हो रहा था और इतना गिरने के बाद भी स्टॉक अभी डेढ़ सौ रुपये के आसपास है। और जब ये न्यूज़ आई थी स्टॉक दो सौ सत्तर रुपये के आसपास था। इतना किसी भी कारण से स्टॉक पंप हुआ हो, इतने स्टॉक की जो सी एम पी दो सौ साठ रुपये चल रही थी, वहाँ चालीस रुपये पे स्टॉक अलॉटमेंट करने का कोई मतलब नहीं बैठता था। तो कंपनी का देर आए दुरुस्त आए वाला डिसीजन, मैं कहूँगा कि डिसीजन बिल्कुल सही है, सेंटीमेंटली स्टॉक के लिए पॉजिटिव है। पर क्या अब ये कोई ऐसा जो डिसीजन आया है, क्या ये एक ऐसी न्यूज़ है जो स्टॉक को री-रेट करके जो है इसका नया हाई बना देगा? मेन बात यह है, क्योंकि अभी भी इस स्टॉक में लोग दो सौ सत्तर दो सौ साठ के रेट पे फंसे हुए हैं। फ्रेंड्स, आप समझिए, जो इसका जो डिसीजन आया है अभी, वो किसी भी तरह से जो स्टॉक के करंट वैल्यूएशन है वो इसके प्राइस को अभी भी सपोर्ट नहीं करते हैं। एक सौ उनचास रुपये के आसपास की क्लोजिंग है, उनतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटल है, पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी पर अभी भी डेट है। फ्रेंड्स, अगर आप सितंबर क्वार्टर में देखें तो कंपनी की जो सेल है वो दो सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास आई थी और वहाँ पर तीन सौ चौदह करोड़ के आसपास का लॉस कंपनी ने किया था।
दो कंपनी की मैंने लास्ट वीडियो में भी अपने आप को ये बात बोली थी कि कंपनी जो है लगातार जो है अपनी बैलेंस शीट को भी सुधार रही है, बिजनेस आउटलुक भी सुधर रहे हैं, पर फ्रेंड्स वो चीज़ जो है पूरी की पूरी जो है स्टॉक के प्राइस में फैक्टर्ड इन है। एक दो तीन रुपये इसका प्राइस हुआ करता था एक डेढ़ साल पहले, वहाँ से देखें तो स्टॉक बहुत चल चुका है। नीचे के रेट से भी अभी देखें तो स्टॉक फ्रेंड्स बहुत बड़ा मूव दे चुका है। इतनी करेक्शन के बाद भी स्टॉक अगर पिछले दो साल के लोज की बात करें तो वहाँ से ये स्टॉक ने एक ज़बरदस्त मूव दिया है फ्रेंड्स। तो तीन रुपये से चल के स्टॉक तीन सौ रुपये, दो सौ अस्सी रुपये तक चला गया था। ऑलरेडी स्टॉक की री रेटिंग हो चुकी है। यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये बाइंग इंटरेस्ट आपको देखने को मिल रहा है, ये सिर्फ कुछ ना हो कि एक ऑपरेटर ट्रैप है। यहाँ पर फ्रेंड्स इतनी ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रही है जिसमें रिटेल इन्वेस्टर कूद कूद के किसी भी रेट पे ख़रीदने को तैयार हैं। अभी तो circuit to circuit movement है, ऑपरेटर के कंट्रोल में स्टॉक है, तो दो चार सेशन upper circuit लग जाए, हो सकता है उससे ज़्यादा भी upper circuit एक्सटेंड हो जाए। पर आप ये समझिए कि जब डाउन सर्किट का ट्रेंड स्टार्ट होगा तो जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हुए हैं दो सौ सत्तर, दो सौ साठ रुपये से, जब इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था, तो वहाँ वो तो फंसेंगे ही, जो नई बाइंग अब कर रहे हैं उनके भी ट्रैप होने के पूरे चांसेस हैं। क्योंकि सर्किट पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि upper circuit पे आप जो है स्टॉक को बेचेंगे नहीं, चाहे कितना भी प्रॉफिट आपको हो रहा हो, लोअर पे आप एवरेजिंग नहीं करेंगे। ये circuit टू सर्किट का माइंडसेट होता है जिसका फ़ायदा ऑपरेटर उठाते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे के लेवल पर अगर आपके पास ये स्टॉक है और आप अच्छा खासा प्रॉफिट अभी भी कमा रहे हैं, तो इस अगले जो बुल रन में जो यहाँ पर ये रन आ रहा है, आप निकलने की तरफ, प्रॉफिट बुकिंग की तरफ सोचे तो फ़ायदे में रहेंगे। और अगर आपको नहीं भी सोचना है तो आप स्टॉप लॉस लगा के जैसे भी आप जो ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी अपनाते हैं वो बने रह सकते हैं। पर अगर फ्रेश बाइंग करते हैं तो आपके ट्रैप होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। फंडामेंटली ऐसा कुछ भी नहीं है कि स्टॉक यहाँ से कोई बहुत बड़ा हाई बना दे, यूफोरिया में दो चार पाँच सेशन सर्किट लग जाए, बीस तीस परसेंट और चल जाए, कोई बड़ी बात नहीं है जिस तरह का मूवमेंट ये स्टॉक दिखाता है। पर आप इस बात को समझिए कि अच्छी चीज़ें ऑलरेडी फैक्टर्ड इन है। स्टॉक काफ़ी बड़े मूव्स दे चुका है, वैल्यूएशंस बहुत महंगे हैं, जैसे जैसे सर्किट्स लगेंगे वैल्यूएशंस और महंगे होते जाएंगे। तो अगर नीचे के रेट से लेके बैठे हैं तो at least partial profit booking की तरफ ज़रूर देखें और इस तरह के स्टॉक में फ्रेश खरीदारी से बचें, अदरवाइज आप ट्रैप हो जाओगे। ऑलरेडी जो ऊपर के रेट से फंसे हुए हैं उन्हें पता होगा कि अब इन्हें कितना बड़ा लॉस अभी भी हो रहा है और उनके लिए शायद उस लेवल तक स्टॉक का जाना अब बहुत मुश्किल है। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, आपके अपने चैनल ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.